Hello Friends, मैं हूं रश्मि और आप देख रहे हैं politicalsciencein10minutes। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम totalitarianism और Totalitarian Government को समझने वाले हैं, जो किसी भी पॉलिटिकल सिस्टम को समझने के लिए एक इम्पॉर्टेंट concept है। Political Science को पढ़ते समय जब हम डिफरेंट form of government को पढ़ते हैं तो इसका जिक्र हमें बार-बार मिलता है। तो आइए देखते हैं कि एक Totalitarian Government क्या होता है और उसकी क्या विशेषताएं होती हैं। totalitarianism मीन्स सर्वाधिकारवाद, नाम से ही हमें क्लियर हो रहा है, जहां सारा अधिकार गवर्नमेंट के पास हो। मीन्स ये एक ऐसी राजनीतिक व्यवस्था होती है या एक ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम होता है जहाँ पर गवर्नमेंट का जो कंट्रोल होता है वो वहाँ के सिटीजन्स की सारी गतिविधियों में होता है। इसे ऐसे समझते हैं। इस गवर्नमेंट के जो सारे फीचर्स होते हैं वो एक ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट के जैसे होते हैं, पर यहाँ पे जो गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है वो वहाँ के लोगों पर एक्सट्रीम लेवल पर होता है। जो ये जो गवर्नमेंट होती है वो सबको एक ही सांचे में ढालने की कोशिश करती है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये एक ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट का एक एक्सट्रीम फॉर्म होता है। ऐसे पॉलिटिकल सिस्टम में जनरली डेमोक्रेसी नहीं पाई जाती है और वहाँ पर इकोनॉमिक, सोशल, पॉलिटिकल और एजुकेशनल लाइफ में गवर्नमेंट का स्ट्रिक्ट कंट्रोल होता है। और अगर हम Totalitarian Government के अदर एस्पेक्ट को देखें तो वहाँ पे जो पुलिसिंग सिस्टम होता है वो बहुत ही ज़्यादा सप्रेसिव होता है। इलेक्शन जो होते हैं वो जनरली फेयर नहीं होते और समटाइम्स हमें स्टेट स्पॉन्सर्ड जेनोसाइड भी देखने को मिलता है, जिसे हम आगे एग्जाम्पल से भी समझेंगे। तो आइए अब हम समझते हैं कि इस totalitarianism वर्ड और कॉन्सेप्ट का origin कैसे हुआ है। 1923 में सबसे पहले जियोवानी एमेंडोला ने सबसे पहले इटालियन, इटालियन फैसिज्म को डिक्टेटरशिप से अलग कैटेगराइज करते हुए totalitarianism को डिस्क्राइब किया, जहां स्टेट के पास टोटल पॉलिटिकल पावर होती है और वह उसको एक्सरसाइज करता है। इस तरह उसने totalitarianism को डिस्क्राइब किया जो कि डिक्टेटरशिप से थोड़ा सा अलग था। वहीं totalitarianism वर्ड का इंग्लिश में पहला प्रयोग ऑस्ट्रियन राइटर फ्रेंच बोकेनाउ ने 1938 में अपनी बुक कम्युनिस्ट इंटरनेशनल में किया था। इस तरह 1920 से पहले totalitarianism जैसे concept की कहीं चर्चा नहीं होती थी, पर इटली के शासक मुसोलिनी ने अपने शासन को फासिज्म के रूप में डिस्क्राइब करते हुए totalitarianism का concept दिया और कहा फासिज्म ही totalitarianism है जो किसी स्टेट को टोटली डिस्क्राइब करता है और उस स्टेट को उसकी पहचान भी दिलाता है। इस तरह हमने totalitarianism मीन्स सर्वाधिकारवाद को समझा कि किस प्रकार लोगों की लाइफ के सभी एस्पेक्ट में सुप्रीम अथॉरिटी का कंट्रोल हो जाता है। तो अब समझते हैं हम इसकी विशेषताओं को। तो इसकी पहली विशेषता ये है कि totalitarianism व्यक्ति के लाइफ के सभी एस्पेक्ट में कंट्रोल करता है।
जैसा कि हमने पहले ही पढ़ा है कि जो Authoritarian Government होती है वो लोगों की ओनली पॉलिटिकल लाइफ को कंट्रोल करती है, पर totalitarianism में हमें गवर्नमेंट का control religious, political, cultural, educational, economic and social life में भी दिखाई देता है। और साथ ही साथ यहाँ पर स्टेट के अलावा और कोई भी इंस्टीट्यूशंस को इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती। वहीं इसकी दूसरी विशेषता होती है सोशल रीस्ट्रक्चरिंग। मीन्स हमने पहले ही पढ़ा था कि जो ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है वो जनरली स्टेट स्टेटस क्यू को क्रिएट करती रहती है, लेकिन जो Totalitarian Government होती है वो लोगों के बिलीव्स, वैल्यू, मान्यताओं, बिहेवियर को कंट्रोल करती है और उसका रीस्ट्रक्चर अपने अकॉर्डिंग करती है। और इसे, इसी रीस्ट्रक्चर को करने के लिए वो आइडियोलॉजी का भी सहारा लेती है। वो किसी एक पर्टिकुलर आइडियोलॉजी को एज अ स्टेट आइडियोलॉजी बनाकर लोगों को उसमें ढालने की कोशिश भी करती है। वहीं इसकी अगली विशेषता होती है कि जो Totalitarian Government होती है वो अपने पॉलिटिकल एजेंडा को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाती है और इसी एजेंडा में वो लोगों को अधिक से अधिक जोड़ने की कोशिश भी करती है। ऐसा करके वो खुद को और अपने पॉलिटिकल आइडियोलॉजी को लेजिटिमाइज भी करती है। इस तरह हमने totalitarianism के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देखे, लेकिन अब हम कार्ल जे फ्रेडरिक के द्वारा दिए गए totalitarianism के कुछ सिक्स पॉइंट सिंड्रोम को देखेंगे। ये जो सिक्स पॉइंट सिंड्रोम है वो छः आइडेंटिफिकेशन मार्क है जो किसी भी totalitarianism गवर्नमेंट को जिसके द्वारा हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसकी सबसे पहले विशेषता होती है ऐसे किसी स्टेट की एक ऑफिशियल आइडियोलॉजी होती है। वहीं इसकी दूसरी विशेषता होती है कि ये जो स्टेट होता है वो वन पार्टी होता है और वहाँ पर एक पावरफुल लीडर भी होता है। वहीं इसकी तीसरी विशेषता होती है कि वहाँ पर एक सीक्रेट पुलिसिंग होती है। दैट मीन्स जो उस रिजीम के खिलाफ कोई भी एक्टिविटी करता है उसके खिलाफ ये जो सीक्रेट पुलिसिंग होती है वो काम करती है। वहीं इसकी चौथी विशेषता ये होती है कि यहाँ पे जो मास कम्युनिकेशन मतलब जनसंचार के जो माध्यम होते हैं उस पर गवर्नमेंट की मोनोपोली होती है। वहीं इसकी पांचवी विशेषता होती है कि वहाँ पे जितने भी आर्म फोर्स होते हैं या जितने भी वेपन्स होते हैं या आर्मी से रिलेटेड कुछ भी चीज़ होता है वो गवर्नमेंट के कंट्रोल में होता है। वहीं इसकी छठवीं विशेषता ये होती है कि जो इकोनॉमिक लाइफ होती है या जो इकोनॉमी होता है स्टेट का वो उस पर जो होता है वो स्टेट कंट्रोल होती है बेसिकली। इस स्लाइड में हम totalitarian state और उसके कुछ एग्जाम्पल देखेंगे। जैसा कि हमने पहले ही पढ़ा है कि यहाँ पर जो लोगों की लाइफ होती है उसमें स्टेट का बहुत ज़्यादा इंटरवेंशन होता है और ये जो इंटरवेंशन होता है वो बहुत ही डीप और एक्सट्रीम होता है। और इस तरह वहाँ की लोगों की जो लाइफ होती है वो टोटली गवर्नमेंट के द्वारा कंट्रोल होती है और गवर्नमेंट उसे प्रभावित भी करता है। इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल हमें इटली में मुसोलिनी का रोल, जर्मनी में हिटलर का रोल और यूएसएसआर में स्टालिन के रोल में दिखाई देता है। अगर मॉडर्न एरा की बात करें तो हमें Totalitarian Government का एग्जाम्पल या Totalitarian Government का कैरेक्टरिस्टिक्स हमें लीबिया के सद्दाम हुसैन के शासन में भी देखने को मिलता है।
ऐसे गवर्नमेंट में हमें इंडिविजुअल की आइडेंटिटी को टोटली डिमोलिश होती हुई दिखती है और वहाँ पे जो इंडिविजुअल की आइडेंटिटी होती है उसको स्टेट की आइडेंटिटी के साथ मिक्स कर दिया जाता है। अब हम इस स्लाइड में आइडियोलॉजी और Totalitarian Government के बीच के रिलेशन को समझेंगे। मीन्स किस तरह टोटलिटेरियन रिजीम आइडियोलॉजी का यूज़ अपने एक इंस्ट्रूमेंट के रूप में करती है। इस चीज़ को समझाते हुए ऑस्ट्रियन फिलोसोफर कार्ल पॉपर ने अपनी book open society and its enemy में कहा कि जो आइडियोलॉजी होती है वो टोटलिटेरियन सोसाइटी की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, जिसमें जो गवर्नमेंट होती है वो सोसाइटी में एक एब्सोल्यूट ट्रूथ जैसे कंसेप्ट को स्टैब्लिश करने की कोशिश करती है और उसको उस विचारधारा के अकॉर्डिंग एक सांचे में ढालने की कोशिश करती है। इसलिए विचारधारा के एग्जिस्टेंस, जो विचारधारा का एग्जिस्टेंस होता है वो सिर्फ हमें टोटलिटेरियन सोसाइटी में दिखता है, जो कि एक क्लोज सोसाइटी होती है। वहीं जो ओपन सोसाइटी होती है, मीन्स डेमोक्रेटिक सोसाइटीज़ होती है, वहाँ पर हमें विचारधारा का एग्जिस्टेंस नहीं दिखाई देता। वहीं इसमें अगला नाम आता है अन्ना आरेंट का, जिन्होंने अपनी book the origin of totalitarianism में आइडियोलॉजी को करेक्ट आइडियोलॉजी की कैरेक्टरिस्टिक्स को टोटलिटेरियन स्टेट के टर्म में बताया है। उनका कहना है कि कोई भी टोटलिटेरियन सोसाइटी जो होती है वहाँ वहाँ पे वो डोमिनेशन क्रिएट करने के लिए दो चीज़ों का यूज़ करती है। उसमें पहला है टेरर और दूसरा है आइडियोलॉजी। इस प्रकार अन्ना आरेंट ने भी यह जस्टिफाई किया है कि किस तरह आइडियोलॉजी जो होती है वो एक ऐसे सोसाइटी, एक टोटलिटेरियन सोसाइटी का एक इंस्ट्रूमेंट होती है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि कैसे अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी में totalitarianism के कॉन्सेप्ट का एमरजेंस होता है, जो यूएसआर जो, जो कि यूएसएसआर में कम्युनिस्ट रिजीम और इटली की फासिस्ट रिजीम को डिस्क्राइब करने की कोशिश करता है। इस तरह हमने totalitarianism का मीनिंग देखा, totalitarianism वर्ड का origin देखा, totalitarianism का की विशेषताएं देखी। इस तरह हमने ये भी देखा कि टोटलिटेरियन स्टेट के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, टोटलिटेरियन स्टेट कैसा होता है, और लास्ट में देखा कि आइडियोलॉजी और totalitarianism का क्या संबंध होता है।
अगर आपको इसी तरह Political Science के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने हैं तो please do like, share and subscribe my channel.